मैक्समूलर बिहार बोर्ड कक्षा 10 लेखक परिचय में अब हम आज मैक्समूलर के बारे में जानेंगे। तो मैक्समूलर की एक रचना है भारत से हम क्या सीखे। यह क्या है? एक भाषण है। तो अब समझेंगे हम भाषण होता क्या है। भाषण का शाब्दिक अर्थ होता है व्याख्यान। एक व्यक्ति द्वारा अपने विचार और भावनाओं को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने की कला को हम भाषण कहते हैं। और मैक्समूलर द्वारा रचित भारत से हम क्या सीखे, यह क्या है? भाषण है। अब हम मैक्समूलर के जीवन काल का अध्ययन या जीवन परिचय का अध्ययन करेंगे। विश्वविख्यात विद्वान फ्रेडरिक मैक्समूलर का जन्म आधुनिक जर्मनी के डेसाउ नामक नगर में हुआ। तो मैक्समूलर का जन्म कहाँ हुआ? तो आधुनिक जर्मनी के डेसाउ नामक नगर में। कब हुआ? तो 6 दिसंबर 1823 में, जब मैक्समूलर 4 वर्ष के थे। मैक्समूलर जब 4 वर्ष के उम्र में थे तो उनके पिता विल्हेल्म मूलर नहीं रहे। उनके पिता का नाम क्या था? विल्हेल्म मूलर। पिता के निधन के बाद जब वो मर गए तब उनके परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत ही दयनीय हो गई। फिर भी मैक्समूलर की शिक्षा दीक्षा बाधित नहीं हुई। बचपन में ही वे संगीत के अतिरिक्त ग्रीक और लैटिन भाषा में निपुण हो गए। लैटिन में कविताएं भी लिखने लगे। 18 वर्ष की उम्र में लीपजिंग विश्वविद्यालय से उन्होंने संस्कृत का अध्ययन प्रारंभ किया। किस विद्यालय से उन्होंने संस्कृत का अध्ययन किया? तो लीपजिंग विश्वविद्यालय में। उन्होंने हितोपदेश का जर्मनी भाषा में अनुवाद प्रकाशित किया। आपसे पूछा जा सकता है कि हितोपदेश का जर्मनी भाषा में अनुवाद प्रकाशित किसने किया? तो मैक्समूलर ने। इसी समय उन्हें काट और केन आदि उपनिषदों का जर्मनी भाषा में अनुवाद किया और काट और केन का भी उन्होंने क्या किया? जर्मनी भाषा में क्या कर दिया? अनुवाद कर दिया। और मेघदूत का जर्मनी पदानुवाद भी किया, उन्होंने उसका भी अनुवाद कर दिया।
मैक्समूलर उन थोड़े से पाश्चात्य विद्वानों में अग्रणीय माने जाते हैं जिन्होंने वैदिक तत्व ज्ञान को मानव का सभ्यता का मूल स्रोत माना है। स्वामी विवेकानंद ने उन्हें वेदांतियों के वेदांती कहा था। किस भारतीय ने उन्हें वेदांतियों के वेदांती कहा? तो स्वामी विवेकानंद ने कहा था। या किसने वेदांतियों के वेदांती के नाम से जाना जाता है? तो मैक्समूलर को जाना जाता है। उनका भारत के प्रति अनुराग जग जाहिर था। उन्हें भारतवासियों के पूर्वजों की चिंता राशि को व्यर्थ रूप में लोगों के सामने प्रकट किया। उनके प्रकांड पंडित्य से प्रभावित होकर सम्राज्ञी सम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में उन्हें अपने ऑलबोर्न प्रसाद में ऋग्वेद तथा संस्कृत के साथ यूरोपीय भाषाओं की तुलना आदि विषयों का व्याख्या देने के लिए आमंत्रित किया। तो विक्टोरिया ने उन्हें कब किया? अठारह सौ अड़सठ में आमंत्रित किया था। उस भाषा को सुनकर विक्टोरिया इतनी प्रभावित हुई कि उन्हें नाइट की उपाधि प्रदान कर दी, किंतु उन्हें यह पदवी अत्यंत तुच्छ लगी और उन्होंने इसे अस्वीकार कर दिया। भारत भक्त, संस्कृत अनुरागी व वेदों के प्रति अगाध आस्था रखने वाले फ्रेडरिक मैक्समूलर का मृत्यु 28 अक्टूबर 1900 ईस्वी में हो गया। प्रस्तुत आलेख वस्तुतः भारतीय सिविल सेवा हेतु चयनित युवा अंग्रेजी अधिकारियों के आगमन के अवसर पर संबोधित भाषणों की श्रृंखला की एक कड़ी है। प्रथम भाषण का यह अविकल रूप संक्षिप्त व संपादित अंश जिसका रूपांतरण, इसका रूपांतरण किसने किया? तो डॉक्टर भवानी शंकर त्रिवेदी ने किया। भाषण में मैक्समूलर ने भारत की प्राचीनता और विलक्षणता का प्रतिपादन करते हुए नव आगंतुक अधिकारियों को यह बताया कि विश्व की सभ्यता भारत से बहुत कुछ सीखती है और ग्रहण करती है। उनके लिए यह भी एक सौभाग्यपूर्ण अवसर है कि वे इस विलक्षण देश और उसकी सभ्यता संस्कृति से बहुत कुछ सीख जा सकते हैं। यह भाषण आज भी उतना ही प्रासंगिक है, बल्कि स्वदेश भावनाओं के विलोपन के दौर में इस भाषण की विशेष सार्थकता है।
नई पीढ़ी अपने देश, अपने प्राचीन सभ्यता और संस्कृति, ज्ञान साधना, प्राकृतिक वैभव आदि की महत्ता का प्रामाणिक ज्ञान प्रस्तुत भाषण से प्राप्त कर ले सकते हैं। और मैक्समूलर की रचना भारत से हम क्या सीखे एक भाषण है। भाषण का शाब्दिक अर्थ होता है व्याख्यान, जो कि एक व्यक्ति द्वारा अपने विचार और भावनाओं को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने की कला को हम भाषण कहते हैं। तो मैक्समूलर बिहार बोर्ड कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए यह जीवन परिचय मैक्समूलर का परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी उपयोगी होगा।